अब हम बात करते हैं उन्स चीजों की जो do's and don'ts मतलब वो क्या चीज है जो करनी चीज है और वो क्या चीज है जो नहीं करनी चीज है जब आपके सामने chest pain का patient होता है तो उसमें सबसे पहली priority है कि अगर आपके सामने को chest pain का patient है आपको पता है patient को heart attack है patient को complications है तो सबसे पहली है कि हमें काम रखना है हमें panic नहीं करना हमें जितना होना है कि हमें focus होके चलना है patient को काम करके panic भी ना करे patient को properly manage करना है और shift करना है और उसको confident रखना है patient की family को confidence रखना है ताकि उस patient को improve करने में आप एक मैत्वपूर योगदान दे सकें दूसरी चीज क्या है कि जब भी आपको chest pain का patient मिलता है आप high suspicious रखिए high diagnosis करिए आप यह मान के चलिए कि patient को heart attack ही है और उसी साब से patient को treat करें अगर heart attack नहीं होगा अगर इसी चीज में findings में नहीं आता है तो patient को at least आप अपने आप treat कर सकते हैं लेकिन अगर मालीजे हमने मिस कर दिया और heart attack का patient है हम गैस लेके ही चलते रहे तो ऐसे patient की जान को खत्रा हो सकता है और हमने अपने experience में देखा है बहुत सारे patient इसी तरीके से मारे जाते हैं जो की misdiagnosis होने की वरे से हम गैस के दर्द के चलते ही हम अपने आपको खराब कर लेते हैं तीसे चीज क्या है कि अगर माल लीजे कोई patient है जिसको पहले से ही diabetes की history है heart की history है blood pressure की history है और high cholesterol की history है तो ऐसे patients में हम high suspicious लेके चले कि patient को heart की problem हो सकती है और ignore ना करें और ऐसे patient को properly timely एक proper systematic तरीके से एक cardiologist जहांपे intervention cardiology होती है ऐसे hospital में shift कराएं shifting के time पे हमें ध्यान रखना है कि patient को किस प्रकार से shift करना है vitals को monitoring करते हुए patient को लेके जाना है काड़ी में कैसे लेके जाना है जो हमना shifting की video है उसमें प्रॉपरली देखिए और उसके साथ-साथ patient को patient के जो vitals है उसको monitor करते हुए windows को open करके या अगर आपका patient पहले सी problem में है तो oxygen cylinder आपके पास होने चाहिए ताकि shifting के time में oxygen के द्वारा patient को shift करने में आपको योगदान help मिल सके इसके इलावा अगर माली जे patient को आप hospital में shift कर रहे हैं तो shifting के पहले ही आप decide करके चलिए किस hospital में ले जाना है और क्या आपको उस hospital में वो सारी facilities available हैं जो की एक cardiac patient को manage करने के लिए चाहिए यह हमेशा ध्यान रखे लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि shifting के दौरान आप time consume कर दे time नुकसान कर ले हमेशा सबसे पहले stability पर प्रायर्टी करिए अगर मा लीजे आपके nearby पहले hospital है जो stable कर सकता है पहले वहाँ ले जाए और उसके बाद further उसको patient को लेके जाए अगर patient का वो hospital जो है वो बहुत दूर है तो यह जीजों का ध्यान रखना है कि patient का stable करना भी एक priority है जो कि उसके साथ वो भी priority है कि correct hospital में ऐसा patient को पहुचाया जाए इसके लावा जो alarming signs हमने बताए है उसको properly monitor करते रहे ताकि patient को timely अगर हमने manage करवा दिया alarming sign के साथ से और timely shift कर दिया तो patient के recovery के chances को बेटर कर सकते हैं तो यह सारे points को आप ध्यान रखिए ताकि patient के recovery के better कर सके और patient के recovery के chances को improve कर सके ताकि जो heart की वज़े से या जो life threatening condition है जिसकी वज़े से जान को खत्रा हो सकता है उससे हम patient को बचा सकते हैं